Good day to all of you. जैसे कि आप सभी राइटर और इम्प्रेस के बेसिक भाग के बारे में सीख चुके हैं, आज आप ओपन ऑफ़िस के एक नए भाग के बारे में सीखेंगे जिसे spreadsheet कहते हैं। आइए अब ओपन ऑफ़िस के एक नए भाग के बारे में सीखते हैं। क्या आप जानते हैं कि ओपन ऑफ़िस में spreadsheet क्या होता है? Spreadsheet ओपन ऑफ़िस का एक भाग है जिसे आप Calc के नाम से भी जान सकते हैं। यह Calc अथवा spreadsheet आपके एमएस ऑफ़िस के एक्सेल की तरह काम करता है। Spreadsheet एक पेपर शीट की तरह होती है जो आपके डेटा को रो अथवा कॉलम की मदद से स्टोर करने में मदद करती है। Spreadsheet हमारे काम को और भी आसान बनाती है क्योंकि इसमें बहुत से फॉर्मूला होते हैं जिनका उपयोग आप आगे सीखेंगे। अब आप सभी अपने कंप्यूटर को ऑन करें। आइए अब जानते हैं कि ओपन ऑफ़िस में spreadsheet की फाइल को ओपन कैसे करते हैं। Spreadsheet की फाइल को भी आप कई प्रकार से ओपन कर सकते हैं, जैसे कि स्टेप वाइज, डेस्कटॉप पर बने आइकन के द्वारा, शॉर्टकट कमांड के द्वारा। लेकिन अगर आप विंडो एक्सपी, विंडो 7 में spreadsheet की फाइल को ओपन करने का तरीका एक ही जैसे है, लेकिन विंडो 8 और विंडो 10 में spreadsheet की फाइल को स्टेप वाइज तरीके से ओपन करने का तरीका अलग-अलग है। लेकिन डेस्कटॉप और शॉर्टकट कमांड की मदद से ओपन करने का तरीका सभी विंडो में एक जैसा है। अभी आपको विंडो 7, विंडो एक्सपी में spreadsheet की फाइल को कैसे ओपन करते हैं यह सिखाया जाएगा और विंडो 8 और विंडो 10 के लिए आप अलग से दिए गए वीडियो की मदद से सीखेंगे। आइए अब विंडो एक्सपी और विंडो 7 में spreadsheet की फाइल को कैसे ओपन करते हैं ये वीडियो की मदद से सीखें। सबसे पहले अपने पॉइंटर को स्टार्ट बटन पे लेके जाना है, जैसे कि आप वीडियो में देख रहे हैं। यहाँ पे एक बार लेफ्ट बटन को दबाना है। जैसे आप लेफ्ट बटन को दबाएँगे एक बॉक्स आ जाएगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। फिर अपने पॉइंटर को ऑल प्रोग्राम लिखे ऑप्शन पे लेके जाना है, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। वहां पे जैसे पॉइंटर को रखेंगे, यहाँ पे एक बार लेफ्ट बटन को दबाना है, फिर से एक बॉक्स आ जाएगा।
यहाँ पे हमें ओपन ऑफ़िस ढूंढना है, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। हम स्क्रॉल के बटन को अप और डाउन करके ढूंढ सकते हैं, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। हमने स्क्रॉल के बटन को डाउन किया तो यहाँ पे ओपन ऑफ़िस 4.1 पॉइंट का ऑप्शन आ गया और हमने इसको क्लिक कर दिया। हमने अपने पॉइंटर को वहाँ पर रखा और लेफ्ट बटन दबा दिया। जैसे ही हमने लेफ्ट बटन दबाया, जो ओपन ऑफ़िस के ऑप्शंस हैं वो सारे ऑप्शंस नीचे आ गए। हमें spreadsheet को ओपन करना है। जैसे कि आप जानते हैं spreadsheet का दूसरा नाम Calc होता है। हमने अपने पॉइंटर को ओपन ऑफ़िस Calc पे रखा और उस पर क्लिक कर दिया। जैसे ही हमने इसे क्लिक किया, जो हमारी spreadsheet की फाइल है वह ओपन हो जाएगा, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। तो इस प्रकार से आप स्टेप वाइज तरीके से spreadsheet की फाइल को ओपन कर सकते हैं। क्या आप सभी ने spreadsheet की फाइल को ओपन कर लिया है अथवा नहीं? अगर नहीं तो दोबारा से वीडियो की मदद से spreadsheet की फाइल को ओपन करना सीखें। आइए अब spreadsheet के बारे में सीखते हैं। सामने दिए गए चित्र को देखें, क्या आप बता सकते हैं जो एक बॉक्स की मदद से आपको दिखाया जा रहा है इसे क्या कहते हैं? जैसा कि आप राइटर इम्प्रेस में सीख चुके हैं, इसे टाइटल बार कहते हैं, जो कि आपकी फाइल और सॉफ्टवेयर का नाम शो करता है। क्या आप बता सकते हैं स्टैंडर्ड टूल बार क्या होता है और दिखाए गए चित्र में कौन सा है? स्टैंडर्ड टूल बार शॉर्टकट तरीके से हमारे कार्यों को करने में मदद करता है, क्योंकि इसमें उन सभी मेन्यू के ऑप्शंस उपलब्ध रहते हैं। क्या आप बता सकते हैं फॉर्मेटिंग टूल बार क्या होता है और इसका उपयोग क्यों करते हैं? फॉर्मेटिंग टूल बार भी एक तरीके से किसी टेक्स्ट की फॉर्मेटिंग करने का शॉर्टकट तरीका होता है, जिसमें फॉर्मेटिंग करने के सभी ऑप्शंस उपलब्ध रहते हैं, जिनकी मदद से आप टेक्स्ट की फॉर्मेटिंग कर सकते हैं। सामने दिए गए चित्र को देखें, जिसे एक बॉक्स से दिखाया गया है। क्या आप बता सकते हैं इसे क्या कहते हैं? इसे फॉर्मूला बार कहते हैं। फॉर्मूला बार आपकी मदद करता है जब आप किसी भी फॉर्मूला में कुछ चेंज करना चाहते हैं। फॉर्मूला क्या होता है यह आपको आगे सिखाया जाएगा। सामने दिए गए चित्र में देखें, यहाँ दो जगह पर बॉक्स बना के दिखाया गया है। क्या आप जानते हैं इसे क्या कहते हैं?
इन्हें कॉलम एंड रो हेडर कहते हैं, क्योंकि spreadsheet में कॉलम को हमेशा अल्फ़ाबेट के द्वारा दिखाया जाता है, इसीलिए इसे कॉलम हेडर कहते हैं। और रो को हमेशा नंबरिंग में दिखाया जाता है, इसीलिए इन्हें आप रो हेडर कहते हैं। इसलिए इन दोनों को कॉलम एंड रो हेडर कहते हैं। क्या आप जानते हैं कि spreadsheet की विंडो में पहले से कितनी सीट होती हैं? spreadsheet में पहले से तीन सीट्स होती हैं। सामने दिए गए चित्र में एक बॉक्स के द्वारा कुछ दिखाया गया है। क्या आप बता सकते हैं इसे क्या कहते हैं? इसे स्टेटस बार कहते हैं। spreadsheet में स्टेटस बार आपको सीट के बारे में बताता है कि आपके पास कितनी सीट है और आपको यह कुछ फॉर्मूला के बारे में भी दिखाता है और साथ में जूम बॉक्स को भी दिखाता है। क्या आप बता सकते हैं साइड बार का उपयोग क्यों करते हैं? जैसे कि आप सभी जानते हैं, साइड बार भी एक शॉर्टकट तरीके से आपके कार्य करने में मदद करता है, क्योंकि जब भी आप टाइपिंग करते हैं तो यह आपको टेक्स्ट के सभी ऑप्शन को दिखाता है और आप जब भी किसी पिक्चर पर कोई कार्य करते हैं तो यह पिक्चर के सभी फॉर्मेटिंग को दिखाता है। इसके साथ में साइड बार में और भी बहुत से शॉर्टकट ऑप्शंस उपलब्ध रहते हैं। आइए अब सीखते हैं spreadsheet में एरो की का उपयोग कैसे और कब करेंगे। क्या आप बता सकते हैं सेल क्या होता है? सेल एक बॉक्स की तरह होता है। spreadsheet में जहां पर भी एक ब्लैक कलर के बॉक्स बन के आएगा और वहां पर कुछ भी टाइप करेंगे तो उसी सेल में टाइप होगा। आइए वीडियो की मदद से सीखते हैं कि सेल का उपयोग कैसे करते हैं। आइए वीडियो की मदद से सीखते हैं कि सेल का उपयोग कैसे करते हैं। जैसे कि आप वीडियो में देख रहे हैं, यहाँ पे अभी आपको ब्लैक कलर से एक बॉक्स दिखाई दे रहा होगा जो अभी ए वन पे सेलेक्ट है। इसे सेल बोलते हैं। सेल एक प्रकार से बॉक्स होता है, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं, एक प्रकार से ये ब्लॉक है। कहीं पे भी आप क्लिक करेंगे तो वहां पे ब्लैक कलर का एक बॉक्स आ जाएगा। जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं, हमने यहाँ पे क्लिक किया तो ये एक ब्लैक कलर से जो चारों तरफ आप देख सकते हैं इसकी बाउंड्री ब्लैक है, वह आ जाएगा, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं।
आप जहाँ पे भी क्लिक करेंगे वो बॉक्स आ जाएगा और अगर उसके अंदर कुछ टाइप करेंगे, जो भी आप टाइप करेंगे वो उसके अंदर लिखा हुआ आएगा। जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं, हमने यहाँ पे अपने कीबोर्ड की मदद से हमने यहाँ पे टाइप किया, हमने C O M P U T R computer हमने टाइप किया तो उस सेल के अंदर टाइप हो गया। और जैसे हम दूसरी जगह पे क्लिक करेंगे, जो हमने टाइप किया था वो उसके अंदर लिखा हुआ आ जाएगा, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। अगर इसको फिर से आप कुछ जहाँ पे आपने कंप्यूटर लिखा हुआ है, जहाँ पे आपने कुछ लिखा है, अगर वहाँ फिर से क्लिक करेंगे तो एक फिर से बॉक्स आ जाएगा, जैसे कि आप वीडियो में देख रहे हैं। अगर आप यहाँ पे दोबारा कुछ लिखेंगे, जो आपने पहले लिखा था वह मिट जाएगा, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। हमने यहाँ पे कंप्यूटर लिखा था, लेकिन हमने उसको सेलेक्ट किया और हमने वहाँ पे शिक्षा टाइप किया, तो जो कंप्यूटर लिखा था वह कंप्यूटर मिट गया, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। अगर आप यहाँ पे कुछ ऐड करना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि जो हमने टाइप किया वो ना मिटे यहाँ से, और इसी के साथ में अगर कुछ आप ऐड करना चाहते हैं तो आप वीडियो में देख सकते हैं। ये एक फॉर्मूला बार है, हमने यहाँ पे क्लिक किया, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं, और हमने उसके अंदर टाइप करना शुरू कर दिया। हमने उसके आगे कंप्यूटर लिखा तो आप देख सकते हैं जो सेल था उसके अंदर कंप्यूटर भी लिखा हुआ आ गया। फिर आप बाहर क्लिक कर दें, जैसे ही बाहर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पे Computer Shiksha लिखा हुआ है, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। यहाँ पे हमने क्लिक किया तो इस बॉक्स के अंदर आप देख सकते हैं कि अभी पूरा बॉक्स के अंदर Computer Shiksha नहीं लिखा हुआ है। आप वहां पे फिर से क्लिक करें, जैसे क्लिक करेंगे तो एक कर्सर आ जाएगा। आप कर्सर की मदद से जो आपने टाइप किया है उसको सबसे लास्ट में लेके जाएं और बैकस्पेस की बटन से उसको मिटा दें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। फिर से दूसरी जगह पे क्लिक कर दें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। हमने दूसरी जगह पे क्लिक किया तो उस सेल के अंदर सिर्फ कंप्यूटर लिखा हुआ है। इस प्रकार से आप सेल के अंदर काम करना सीख सकते हैं। क्या आप बता सकते हैं रो क्या होती है? एक रो भी बहुत से सेल से मिलकर बनती है। एक सेल से दूसरे सेल में जाने के लिए एंटर बटन का उपयोग कर सकते हैं। आइए वीडियो की मदद से सीखते हैं रो का उपयोग कैसे करते हैं। आइए वीडियो की मदद से सीखते हैं कि रो का उपयोग कैसे करते हैं।
जैसे कि आप spreadsheet में देख सकते हैं, यहाँ पे बहुत सारे नंबर लिखे हुए हैं, वन टू थ्री फोर, बहुत सारे नंबर लिखे हैं। ये सारी रो होती हैं। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, हम फर्स्ट रो को सेलेक्ट कर रहे हैं, हम हर एक सेल को सेलेक्ट कर रहे हैं, ये हमारी एक रो है। ऐसी सेकंड वाले में थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ, सिक्स, ये सारी रो होती हैं जिनको नंबर से दिखाया गया है। आप जिस रो में भी काम करना चाहते हैं उस रो को सेलेक्ट करेंगे। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, हमने ए वन, हमने भी सेल को सेलेक्ट किया है। अभी हम यहाँ पे ए वन में हमने नाम टाइप किया। फिर दूसरे कॉलम में जाएंगे, ये कॉलम है, यहाँ पे हम रोल नंबर टाइप किया। फिर आप देख सकते हैं कि हमने सी वन सेल को सेलेक्ट किया और वहां पे हमने सब्जेक्ट टाइप किया। आप एक सेल से दूसरे सेल में जाने के लिए एरो की का बटन उपयोग कर सकते हैं। हमने राइट एरो की का बटन उपयोग करके अभी हम आगे जा रहे हैं, आगे अगले सेल को सेलेक्ट कर रहे हैं। ऐसे ही नीचे आने के लिए डाउन एरो की का उपयोग करेंगे, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। लेफ्ट साइड में जाने के लिए लेफ्ट एरो की का उपयोग करेंगे, राइट में जाने के लिए राइट एरो की का उपयोग करेंगे। और अगर आपको ऊपर जाना है तो इसके लिए आप अप एरो की का उपयोग करेंगे। तो अभी आप यहाँ पे देख सकते हैं, जो हमारी पहली रो है, जो फर्स्ट रो है, उसके अंदर हमने टाइप किया है, उसके अंदर हमने कुछ काम किया। अभी हम उसको सेलेक्ट कर रहे हैं, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। Name, roll number, subject, total, ये फर्स्ट रो के अंदर लिखा गया है। हमने इसको माउस के द्वारा सेलेक्ट कर लिया। लेफ्ट बटन दबा के इसको ड्रैग करेंगे, जहां तक ड्रैग करेंगे वहां तक वो सिलेक्ट हो जाएगा। जैसे कि अभी आप वीडियो में देख सकते हैं। आप इसके लिए चाहें तो कीबोर्ड का भी उपयोग कर सकते हैं। शिफ्ट बटन दबा के राइट एरो की का उपयोग करें तो वो जितने भी रो हैं, जो पहली रो है वो सिलेक्ट होती जाएगी। जैसे आप डाउन करेंगे तो नीचे के जितने भी रोज हैं वो सिलेक्ट होती जाएंगी, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। अगर इसको आप वापस लेफ्ट एरो की का उपयोग करेंगे तो जो हमने सेलेक्ट किया था वो हट जाएगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। फिर आप लेफ्ट बटन दबा दें, जो सेलेक्ट किया था वो अनसेलेक्ट हो जाएगा। तो इस प्रकार से आप किसी भी रो को सेलेक्ट कर सकते हैं, किसी भी रो के अंदर आप टाइप कर सकते हैं। अगर आपको मूव करना है तो इसके लिए आप एरो की के बटन का उपयोग करेंगे।
क्या आप बता सकते हैं कॉलम्स क्या होते हैं? कॉलम्स भी बहुत से सेल से मिलकर बनती हैं। आइए वीडियो की मदद से कॉलम में कैसे कार्य करते हैं यह सीखें। आइए वीडियो की मदद से सीखते हैं कि कॉलम का उपयोग कैसे करते हैं। जैसे कि आप सभी जानते हैं, spreadsheet के अंदर कॉलम को अल्फ़ाबेट के द्वारा दर्शाया जाता है, अल्फ़ाबेट के द्वारा दिखाया जाता है। जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं, यहाँ पे जितने भी कॉलम्स हैं उनको अल्फ़ाबेट्स के द्वारा दिखाया गया है, उनको डिनोट किया गया है। जैसे ही हमने ए पे क्लिक किया, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं, पूरी कॉलम है वो सेलेक्ट हो जाएगा। जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं, ये पूरी कॉलम सेलेक्ट हो गया। इसी प्रकार से अगर आप दूसरे वाले कॉलम को सेलेक्ट करना चाहते हैं, अगर बी पे क्लिक करेंगे, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं, अगर हमने अगर यहाँ पे बी पे क्लिक करेंगे तो ये पूरी कॉलम सेलेक्ट हो जाएगा। इसी प्रकार से सी, डी, तो ये जो आपको अल्फ़ाबेट्स के द्वारा दिखाया जा रहा है ये हमारे पास कॉलम्स हैं। हमने कॉलम्स में पहले से कुछ लिख के रखा हुआ है, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं, name, roll number, subject, total, ये हमने कॉलम के अंदर टाइप किया हुआ है। जैसे कि आप देख सकते हैं, डी कॉलम में हमने टोटल टाइप किया है। अगर उसको आपको नीचे जाना है तो आप एरो की के बटन का उपयोग करेंगे। डाउन एरो की के बटन से आप मूव कर सकते हैं, सेल के नीचे जा सकते हैं। अगर आपको कॉलम को सेलेक्ट करना है तो आप लेफ्ट बटन से दबा के टच पैड या माउस से ड्रैग करेंगे तो आपकी कॉलम सेलेक्ट हो जाएगी। इसी प्रकार से अगर आप दूसरे कॉलम को सेलेक्ट करना चाहते हैं तो आप वीडियो में देख सकते हैं, हमने लेफ्ट, लेफ्ट बटन को दबा के नीचे की साइड ड्रैग करेंगे तो वह कॉलम सेलेक्ट हो जाएगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। हमने सी, सी कॉलम पे रखा, लेफ्ट बटन दबा के नीचे की साइड ड्रैग किया, सेलेक्ट हो जाएगा। जिस साइड भी आप ड्रैग करेंगे उसी साइड सेलेक्ट होगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। राइट साइड में करेंगे, राइट साइड में सेलेक्ट होगा, लेफ्ट साइड में करेंगे, लेफ्ट साइड में सेलेक्ट होगा। अगर नीचे ड्रैग करेंगे तो नीचे के कॉलम सेलेक्ट हो, होता जाएगा। इस प्रकार से आप कॉलम का उपयोग करना सीख सकते हैं। जिस कॉलम के अंदर भी आप काम करना चाहते हैं उसके अंदर आप काम कर सकते हैं। आइए अब वीडियो की मदद से सीखें कि एक सीट से दूसरी सीट में कैसे जाते हैं। जैसे कि आप जानते हैं, spreadsheet में टोटल तीन सीट होते हैं जो पहले से ही उपलब्ध होते हैं। जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं, यहाँ पे तीन सीट दिखाया जा रहा है। जिस सीट पे भी आपको मूव करना है आप उस सीट को सेलेक्ट कर लेंगे। जैसे आप देख सकते हैं वीडियो में, यहाँ पे अभी सीट वन सेलेक्ट है और सीट वन पे नेम, रोल नंबर, सब्जेक्ट और टोटल लिखा हुआ है। अगर आपको दूसरी सीट सेलेक्ट करना है तो अपने पॉइंटर को सीट टू पे लेके जाएंगे, उस पर क्लिक कर देंगे, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। अगर आपको तीसरी सीट चाहिए, अपने पॉइंटर को सीट तीन पे लेके जाएं, सीट थ्री पे, वहां पे क्लिक कर दें तो आप सीट थ्री पे आ जाएंगे। अगर आपको फिर से सीट वन पे आना है तो सीट वन पे क्लिक कर दें। इस प्रकार से आप सीट को मूव कर सकते हैं, किसी एक सीट से दूसरे सीट पे जा सकते हैं। अब आप सभी सामने दिए गए चित्र की तरह अपनी spreadsheet में एक टेबल बनाएं। टेबल बनाते समय अगर कोई समस्या हो तो अपने टीचर से पूछें। आज की क्लास यहीं पर समाप्त होती है। आप सभी अपनी Calc की फाइल को क्लोज करें। Calc की फाइल को भी आप वैसे ही क्लोज करेंगे जैसे कि आप राइटर या इम्प्रेस की फाइल को क्लोज किया करते थे। आज की क्लास में आप इम्प्रेस के कुछ ऑप्शन का रिवीजन किया, उसके बाद आपने सीखा spreadsheet क्या होता है और इसका उपयोग क्यों करते हैं, और अपने spreadsheet के बारे में सीखा जैसे कि टाइटल बार क्या होता है, स्टैंडर्ड टूल बार क्या होता है, फॉर्मेटिंग टूल बार क्या होता है, कॉलम एंड रो हेडर क्या होता है, सेल क्या होता है, रोज क्या होती हैं, कॉलम्स क्या होते हैं, और आपने आखिर में एक टेबल भी बनाया।